Hello everyone, welcome to CS solution. जैसे कि हर पेपर में मैं आप लोगों को DIFFICULT QUESTION अलग से कराता हूँ, वैसे ही आज के लेक्चर भी ऐसे ही होगा। मतलब आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा HPSSC JOAIT POST CODE 817। इस पेपर में जो DIFFICULT QUESTION थे, कुछ टिपिकल क्वेश्चन थे, वो इस लेक्चर में मैं आप लोगों को समझाऊँगा और हम सभी मिलकर इसको समझेंगे। सम टिपिकल और DIFFICULT QUESTION on JOAIT POST CODE 817। इसमें आपका पहला क्वेश्चन था सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से। मैं कोशिश करूंगा कि आपको हर एक क्वेश्चन को काफ़ी डिटेल में समझाऊं। जैसा कि आपको पता है कि CS SOLUTION आपको हर एक क्वेश्चन की डिटेल नॉलेज देता है, वैसे ही आपको इस लेक्चर में भी काफ़ी डिटेल नॉलेज मिलेगी और आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे। इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके, क्योंकि इस चैनल पर आपको अभी बहुत कुछ मिलना है कंप्यूटर से रिलेटेड कंटेंट। क्वेश्चन नंबर 59 था, what will be the output produced by the following code segment in C program. आपको एक प्रोग्राम दिया गया है और इसमें पूछा गया है इसका आउटपुट क्या आएगा। इसका जो आंसर आना था वो आना था 9, ऑप्शन ए आना था। अब समझते हैं कि इसका आंसर 9 कैसे आना था। इसमें दिया गया है इंट ए 5, मतलब ए की वैल्यू आपकी 5 दी गई है एंड बी को डिफाइन किया गया है और b is equal to plus plus a plus seven upon two. Plus plus a का मतलब है प्री इंक्रीमेंट। ये देखिए इसका सॉल्यूशन। स्टेप 1 में आपने देखा ए था 5, ठीक है, b is equal to plus plus a plus seven upon two. इसका मतलब है means value of a is pre increment and now a value become 6। आपकी जो ए थी 5 था वो आपका 6 बन गया। आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्री इंक्रीमेंट, एक होता है पोस्ट इंक्रीमेंट। अगर वेरिएबल से पहले ऑपरेटर लगा हो प्लस प्लस तब आपका वो प्री इंक्रीमेंट होगा। अगर ऑपरेटर आपका वेरिएबल के बाद हो यानी कि ए प्लस प्लस होता तब आपका पोस्ट इंक्रीमेंट होता। प्री इंक्रीमेंट और पोस्ट इंक्रीमेंट में डिफरेंस ये है कि प्री इंक्रीमेंट के केस में पहले आपकी वैल्यू इंक्रीमेंट होती है, उसके बाद वो प्रिंट होती है, लेकिन पोस्ट इंक्रीमेंट में वैल्यू पहले प्रिंट होती है जो पुरानी थी, उसके बाद आपकी वैल्यू इंक्रीमेंट होती है। लेकिन यहाँ पे दिया गया था pre increment plus plus a, इसका मतलब आपकी वैल्यू ए 5 थी, अब वो बन गई 6। तो बी में क्या हुआ, b is equal to plus plus a था तो ये बन गया 6 प्लस सेवन अपॉन टू, ये एक इक्वेशन बन गई। और जब इसको आप सॉल्व करेंगे six plus seven upon two आप लेंगे इसका एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा इसका 2 एंड आपको इसके बाद सॉल्व करना आता होगा छः दूनी बारह सात उन्नीस, उन्नीस अपॉइंट टू आ जाएगा। और उन्नीस अपॉइंट टू के बाद हमने जब इसको 2 से डिवाइड किया ये आ गया 9.5। लेकिन हमने 9.5 में से 0.5 को निकाल के 9 ही क्यों लिया, वो इसलिए लिया क्योंकि ये था हमको दिया हुआ परसेंट डी। यहाँ, यहाँ देखिए आप, आपको दिया गया है print F percent D comma B. Percent D का मतलब होता है कि आपने जो रिजल्ट आना है उसको इंटीजर में काउंट करना है, और इंटीजर का रूल है कि वो फ्रैक्शन पार्ट को करता है डिस्कार्ड। तो हमारा आंसर आया 9.5, लेकिन हम 0.5 को नहीं लेंगे, हम लेंगे 9 को, इसलिए हमारा आंसर आया ऑप्शन ए 9। क्लियर।
हमारा अगला क्वेश्चन था अगेन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से, what will be the output produced by following code segment in program C program. इसमें आपको दिया गया है int A seven B eight, A की वैल्यू सेवन है, बी की एट है, और प्रिंट एफ का मतलब है आपको आउटपुट शो करना है क्या, percent D comma A and B. Maximum लोगों ने इसको क्या किया, आठ सात पंद्रह कर लिया और पंद्रह आंसर लगा लिया, लेकिन इसका आंसर पंद्रह नहीं होना था, आंसर था इसका जीरो, ऑप्शन सी। जीरो कैसे आया, आपने इस ऑपरेटर को देखा, ये आपका है एंड ऑपरेटर। इसमें क्या करना था, ए आपका सात है, बी आठ है, सात और आठ को आपने लिखना था बाइनरी में, और बाइनरी में लिखने के बाद जो वैल्यू आनी थी उनके बीच में लगाना था आपने एंड ऑपरेटर। और एंड ऑपरेटर आपको पता है कैसे काम करता है, जब उसका दोनों इनपुट वन होंगे तभी आपका आउटपुट वन आएगा, अदरवाइज जीरो आएगा। ये देखिए स्टेप नंबर वन था आपका, value of A is seven, value of B is eight. Convert seven into binary and also convert eight into binary. जब आपने सेवन को बाइनरी में कन्वर्ट किया, आपकी वैल्यू आएगी zero triple one, four bit के केस में, और आपने जब आठ को बाइनरी में कन्वर्ट किया उसकी वैल्यू आएगी वन ट्रिपल जीरो। ये आपका सात है, ये आपका आठ है, और इनके बीच लगा है आपका एंड ऑपरेटर। एंड ऑपरेटर लगाएंगे one zero zero one zero zero one zero zero one zero zero, चारों जीरो आ गई, और जब चारों जीरो को आप करेंगे कन्वर्ट डेसिमल में तो आपका जीरो आएगा, इसलिए आपका आंसर जीरो आया। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, जीरो। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन था, if the size of short data type in C implementation is two byte, C में जो आपका शॉर्ट डाटा टाइप है उसका साइज है टू बाइट का, then what is the maximum value that can be stored in variable in this type. आपके इसमें कितनी वैल्यू मैक्सिमम स्टोर हो सकती है, इसके, इसके लिए आपको इसकी रेंज पता होनी चाहिए थी कि शॉर्ट की रेंज क्या होती है। जो शॉर्ट की रेंज होती है वो होती है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अठासठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ अठासठ, सात सौ सतासठ, यहाँ पे प्लस आएगा, यहाँ पे मैं प्लस लिखना भूल गया हूँ, यहाँ आएगा माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अठासठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सतासठ, ये इसकी रेंज है। और आपको पता है कि जो आपकी प्लस की वैल्यू है आपकी माइनस से बड़ी होती है। यहाँ पूछा गया था मैक्सिमम, तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी आपकी thirty two thousand seven hundred sixty seven. वो देखिए आपको ऑप्शन में मिल गया है ऑप्शन नंबर सी, ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन, टूज कॉम्प्लीमेंट क्वेश्चन। इस वीडियो, इस, इसके बाद आप लेक्चर को बहुत ध्यान से देखेंगे क्योंकि इसके बाद आपको काफ़ी अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और टू एस कॉम्प्लीमेंट का कंसेप्ट आपने बिल्कुल ढंग से समझना है, क्योंकि अगर आपने वीडियो को स्किप किया तो आपको समझने में दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इसमें काफ़ी वेरिएशन है इस क्वेश्चन में। मतलब टू एस कॉम्प्लीमेंट में आपको काफ़ी तरह के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ये उसी का एक टाइप है। यहाँ पे क्या था पूछा हुआ, सिक्सटी थ्री में पूछा गया था what is the decimal representation, मतलब आपको एक नंबर दिया गया है बाइनरी का और वो भी आपको टू एस कॉम्प्लीमेंट में दिया गया है, उसका आपने डेसिमल निकालना है।
तो इसको आप डायरेक्ट डेसिमल नहीं निकाल सकते, आपको पहले इस नंबर को कन्वर्ट करना पड़ेगा टू कॉम्प्लीमेंट में, उसके बाद जो वैल्यू आएगी वो आपकी डेसिमल वैल्यू होगी और जो आपका रिजल्ट होगा वो आपका नेगेटिव होगा। चलिए देखते हैं कैसे होगा। ये देखिए आपका स्टेप नंबर वन क्या था। सबसे पहले आपने क्या करना था, apply two's complement to given binary number. मतलब जो आपको नंबर दिया गया था ये वाला double one zero one zero double one, इस पर आपने अप्लाई करना था टूज कॉम्प्लीमेंट। और टूज कॉम्प्लीमेंट का क्या फॉर्मूला है, अगर इसका बेसिक कंसेप्ट देखें, बेसिक कंसेप्ट ये बोलता है कि दिए गए नंबर में पहले आपने वंस कॉम्प्लीमेंट करना है और वंस कॉम्प्लीमेंट के बाद जो रिजल्ट आएगा उसमें वन ऐड करना है। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या करते हैं, जहाँ वन है वहाँ पे जीरो, या जीरो वहाँ वन करते हैं। लेकिन ये थोड़ा सा लंबा मेथड हो जाता है, लेकिन अब आपको मैं समझाऊंगा इसका थोड़ा शॉर्ट मेथड, यानी कि इसको ट्रिक, क्योंकि एग्जाम में हमारे पास टाइम की बहुत कमी होती है, हमें क्वेश्चन को काफ़ी जल्दी करना होता है, इसलिए मैं आपको थोड़ा शॉर्ट ट्रिक से समझाऊंगा, इसको आप फॉलो करेंगे। वैल्यू थी आपके पास double zero double one double one zero one zero double one. Step number one क्या है आपका, आपने जो उसकी लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट होती है, मतलब जो आपकी पहली बिट होती है, इसको बोलते हैं एल एस बी, आपने राइट से लेफ्ट मूव करना है और जब तक आपके पास पहला वन नहीं आ जाता तब तक आपने नंबर को एज इट इज़ लिखना है और साथ में उस पहले वन को भी नीचे लिखना है एज इट इज़. इस केस में हमें पहला वन मिल चुका है, इसको हम एज इट इज़ लिखेंगे और जो आपके इसके बाद नंबर बचेंगे उस पर आपने क्या करना है, जहाँ वन वहाँ पे जीरो, जहाँ जीरो वहाँ वन करना है। वन का जीरो, जीरो का वन, वन का जीरो, जीरो का वन, जीरो जीरो। क्या स्टेप करना है आपने, राइट से लेफ्ट मूव करना है और राइट से लेफ्ट मूव करते वक्त आपको जब तक पहला वन नहीं मिलता तब तक आपने नंबर को एज इट इज़ लिखना है और आपका जो पहला वन है उसको भी ऐसे लिखना है। लेकिन उसके बाद जो नंबर बचता है, जैसे कि इसमें ये बच गया, इसको आपने करना है वंस कॉम्प्लीमेंट, मतलब जहाँ वन है वहाँ पे जीरो, जहाँ जीरो वहाँ वन करना है। उसके बाद आपको रिजल्ट आएगा वो आपका फाइनल रिजल्ट होगा। तो हमारा रिजल्ट क्या आया है इस नंबर को चेंज करने पे ये double zero one zero one zero one. इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद आप निकालेंगे इसका डेसिमल। डेसिमल कैसे निकालते हैं, double zero one zero one zero one. इसका बाइनरी वेट लिखेंगे आप, जैसे कि one two four eight sixteen thirty two sixty four. जहाँ पे जीरो है उसको हम काउंट नहीं करते, बाकी को हम काउंट करेंगे। तो ये क्या बन गया, सोलह चार बीस, सोलह चार बीस एक इक्कीस, ये हो गया आपका इक्कीस। इक्कीस आपका रिजल्ट आ गया। लेकिन आपको लगाना पड़ेगा माइनस साइन। वो क्यों, इसका ये रूल है, अगर आपको क्वेश्चन में दिया गया है कोई बाइनरी नंबर और वो उसका टू टू एस कॉम्प्लीमेंट है और अगर उसने आपने उसका डेसिमल निकालना है तो आपको उस केस में माइनस लगाना पड़ेगा, क्योंकि जो आपका ये जो नंबर है ये आपका माइनस इक्कीस है। बोलने का मतलब है कि अगर आप माइनस इक्कीस का टूज कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो आपके पास यही रिजल्ट आएगा। चलिए इसको भी क्रॉस चेक कर लेते हैं कैसे आएगा। देखिए अगर आपको कभी पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि माइनस इक्कीस या फिर कुछ भी टर्म दी गई हो डेसिमल में माइनस दिया गया हो साथ में, आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने माइनस को भूलना है और उस नंबर उस डेसिमल का आपने निकालना है बाइनरी नंबर। अब 21 का बाइनरी क्या होता है, 21 का बाइनरी होता है double zero one zero one zero one, जिसका बाइनरी होता है। और जब आपका बाइनरी आ गया उसके बाद निकालेंगे आप इसका टूज कॉम्प्लीमेंट। तो टूज कॉम्प्लीमेंट में आपको मैंने क्या समझाया था, राइट से लेफ्ट मूव करना है और जब तक पहला वन नहीं आ जाता तब तक आपने नंबर को एज it is लिखना है और उस पहले वन को भी लिखना है। पहले वन हमें शुरू में मिल गया है, इसको हम ऐसे लिखेंगे, जो रेस्ट ऑफ द नंबर बच गए हैं उस पर हम वंस कॉम्प्लीमेंट अप्लाई करेंगे, जहाँ पे जीरो वहाँ वन, जहाँ वन है वहाँ जीरो, तो जीरो का वन हो गया, वन का zero one zero one one. अभी हमारा रिजल्ट क्या आ गया, double one zero one zero one one. देखिए यही हमें क्वेश्चन दिया गया था, हमारा आंसर क्या आ गया माइनस इक्कीस। मतलब आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। आपने सिर्फ इतना याद रखना है, अगर आपको क्वेश्चन पेपर में ऐसे आता है कि आपने डेसिमल निकालना है दिए गए टू एस कॉम्प्लीमेंट नंबर का, आपने क्या करना है, उस नंबर को पहले उसका अगेन टू एस कॉम्प्लीमेंट निकालना है इस मेथड से जो आपको मैंने समझाया, और उसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा उसमें डेसिमल नंबर उसका निकालना है, और डेसिमल नंबर आपको जो आपका आएगा उसमें आपने शुरू में माइनस साइन लगाना है, वो आपका फाइनल आंसर होगा। इसलिए हमारा आंसर हुआ माइनस ट्वेंटी वन। हमारा अगला प्रश्न है, ये आपका एम एस एक्सेल से फंक्शन है, इसमें आपको एरे फार्मूला दिया गया था। इसमें पूछा गया है what will be the value of array formula is equal to sum A one colon D one into A two colon D two. Colon का मतलब होता है रेंज, मतलब ए वन से लेकर A B one C one D one E one A two B two C two D two E two ये सब आएंगे, इंटू ए टू से लेकर डी टू तक सब आएंगे। इसमें क्या करना था आपने, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। पहले आपने क्या करना था, ए वन से ए टू को करना था मल्टीप्लाई। ये देखिए ए वन से ए टू को मल्टीप्लाई होगा, बी वन से बी टू को मल्टीप्लाई होगा, सी वन से सी टू को, डी वन से डी टू को, ई ई टू ई वन से ई टू को। तो देखिए वैल्यू क्या है आपकी, ए वन आपका पाँच है एंड ए टू आपका टू है, बी वन आपका थ्री है, बी टू आपका थ्री है। ऐसे करते करते इसको आप सॉल्व करेंगे, पाँच दूनी दस, तीन तीन नौ, चार कम चार, आठ सौ के बत्तीस। और यहाँ पे इसमें, इसमें लगा है पैंतीस के बाद सम फार्मूला, मतलब जो आपने इसको मल्टीप्लाई किया है आपने करना है इसको ऐड, दस नौ उन्नीस चार तेईस, तेईस और बत्तीस पचपन, तो आपका आंसर आ गया पचपन। और एक, एक आपने एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है आपने, जब भी आपका एरे फार्मूला यूज़ होता है तो आपका पैंतीस के बाद आपकी लगती है करली ब्रैकेट, करली ब्रैकेट। और एरे फार्मूले को आप जब एंटर करते हैं आप, आप प्रेस करेंगे, नॉर्मल तो आप एंटर प्रेस करते हैं फार्मूला के बाद, लेकिन इसमें आप प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट एंटर।
हमारा आंसर आ गया पचपन। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर था। अगला क्वेश्चन भी एक्सेल से ही है। इसमें क्या पूछा गया है? लार्ज फ़ंक्शन के बारे में। आपको एक टेबल दिया गया था और पूछा गया है what is the value of large A one range E two comma one plus large A one colon E two comma two. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि लार्ज फ़ंक्शन काम कैसे करता है। लार्ज फ़ंक्शन का काम क्या है? Large function is use to return nth largest value from the given set of number. मतलब आपको एक नंबर दिया, set number, set of number दिया गया होगा या फिर आपको एक रेंज दी गई होगी, एक एरे दिया गया होगा और उसमें से आपने एनथ वैल्यू निकालनी है लार्जेस्ट। एनथ आपका कुछ भी हो सकता है, आपकी फ़र्स्ट वैल्यू लार्जेस्ट हो सकती है, सेकंड हो सकती है, फिफ्थ हो सकती है, टेंथ हो सकती है। लार्ज और मैक्स में ये डिफरेंस है कि मैक्स में हमेशा आपको टॉप वैल्यू मिलेगी जो उसमें उसमें टॉप होगी सबसे नंबर वन पे। लेकिन अगर हमें नंबर वन के बाद भी कोई सेकंड वैल्यू चाहिए, थर्ड चाहिए, फोर्थ चाहिए, टेंथ चाहिए, पच्चीसवीं चाहिए, तो हम यूज़ करेंगे लार्ज फ़ंक्शन को। इसके होते हैं दो आर्गूमेंट, पहला होता है इसका एरे, दूसरा होता है के। एरे क्या मतलब है? दोनों आपके रिक्वायर्ड आर्गूमेंट है, आप किसी एक भी आर्गूमेंट को मिस नहीं कर सकते। एरे में आपका क्या आएगा? एरे में आपका आएगी रेंज, डाटा, या फिर कुछ नंबर दिया गया होगा आपको जहाँ से आपने निकालनी है इसकी के एथ वैल्यू। अब के का क्या मतलब है? The position from the largest in the array और सेल रेंज, मतलब आपने किस पोजीशन की वैल्यू निकालनी है उस दिए गए नंबर में से। तो अब इसको समझते हैं। आपको दिया गया था large A one range E two comma E one plus large A one range E two comma two. तो ए वन की वैल्यू सात थी, बी वन की टू थी, सी वन की चार, डी वन की एट, ई वन की टू। ऐसे करते करते मैंने सबकी वैल्यू लिखी है यहाँ पे। आप क्वेश्चन पेपर साथ में खोल सकते हैं और इस क्वेश्चन को टैली कर सकते हैं क्योंकि फोटो ऊपर चली गई है। और इसमें देखा था पहले में large A one comma E two, मतलब ए से ए वन से लेकर इस पूरी रेंज को आप सेलेक्ट करेंगे और कॉमा वन, वन का मतलब क्या है कि ये पहली लार्जेस्ट वैल्यू निकालेगा। आपकी पहली लार्जेस्ट वैल्यू कौन सी है? दैट इज़ एट. एट आ गया। दूसरे में भी सेम फार्मूला लगा है, लेकिन वहाँ पे कॉमा का लगा है टू। टू का मतलब है कि इस पूरे टेबल में से आपकी second largest value, by default इस केस में आपकी सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू भी आठ ही आ रही है। देखिए आठ आ गया है, हम लिखा आठ और इस फ़ंक्शन में लगा है बीच में प्लस, ये देखिए यहाँ लगा है प्लस, तो आठ प्लस आठ आपका हो गया सोलह। ये आपका फाइनल आंसर होगा। हमारा अगला क्वेश्चन था एम एस एक्सेल से ही था एक again question. Assume that M S Excel sheet cell A one contain the value ten percent and cell two A two contain five percent, then what will be the value of formula A one into A two. मतलब ए वन में टेन परसेंट दिया गया है, ये देखिए, और ए टू में फाइव परसेंट दिया गया है। टेन परसेंट का मतलब क्या है? Ten upon hundred, and five percent का मतलब क्या है? फाइव अपॉन हंड्रेड। और सिंपली क्या करना था आपने, A one into A two, दस अपॉन हंड्रेड इंटू पाँच अपॉन हंड्रेड करना था, और दस पाँच पचास और सौ इंटू सौ आपका आ गया पचास अपॉन टेन थाउजेंड। इसको आप सॉल्व करेंगे, आपका आंसर क्या आएगा? Zero point zero zero five. Clear. Option B आपका बिल्कुल सही आंसर था।
अगला फंक्शन था आपका राउंड फंक्शन से, एम एस एक्सेल से। इसमें पूछा गया था what is the which of the following is the correct formula in M S Excel to round a number in the cell A one to the nearest multiple of ten. अगर नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ टेन निकालना है तो आपका आंसर होगा round A one comma minus one. ये देखिए आपने तीन चीज़ें याद रखनी है कि अगर round A one comma minus one हुआ तो इसका मतलब होगा nearest multiple of ten. A one comma A one की जगह आपको कोई भी सेल हो सकता है। अगर माइनस टू हुआ मतलब multiple of hundred, minus three हुआ नियरेस्ट मल्टीपल ऑफ थाउजेंड। इसको आप याद रखेंगे, जैसे जैसे वैल्यू बढ़ती रहेगी जैसे जैसे यहाँ पे जीरो ऐड होती रहेगी। एंड राउंड फंक्शन का काम क्या होता है? राउंड फंक्शन का काम है दिए गए नंबर को राउंड करना, और राउंड के आपके दो आर्गूमेंट होते हैं। यहाँ पे तो आपके माइनस वन है, लेकिन अगर आपका ए वन कॉमा वन होता तब इसका मतलब क्या होता कि जो आपका नंबर दिया गया है उसमें पॉइंट के बाद आपकी एक डिजिट आएगी, मतलब डेसिमल के बाद आपको कितनी पोजीशन चाहिए वो काम करता है राउंड फंक्शन। राउंड फंक्शन को मैं काफ़ी डिटेल में करा चुका हूँ एम एस एक्सेल के फंक्शन में, जो जो मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट है doubt aspirant J O lecture computer, उसमें आप चेक कर सकते हैं। राउंड फंक्शन के हर एक वैरायटी को मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया है। उसमें round up, round down, M round, काफ़ी फंक्शन कराए हैं राउंड के, उसको आप इसके बाद स्टडी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन था which of the following is the correct cell format to display the month name of the date enter in cell. आपने सेल में डेट एंटर की है कोई भी, आपने डिस्प्ले करना है मंथ। मंथ के लिए आप कौन सा यूज़ करेंगे फंक्शन या फॉर्मूला या फिर कुछ भी टेक्स्ट, आप यूज़ करेंगे चार बार एम, एम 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 एम, इसको आप यूज़ करेंगे, आपका मंथ आ जाएगा और भी फुल नेम। चलिए इसके कंसेप्ट को समझते हैं। जैसे कि आपको पता है कि सी एस SOLUTION आपको जाता है एडवांस नॉलेज, डिटेल नॉलेज, इसलिए मैंने आपको चारों इसकी वैरायटी बता दी है कि इस केस में आपको पूछा गया था मंथ नेम। अगर चार बार एम दिया गया हो उसका मतलब है कि आपका मंथ का पूरा नाम आएगा। फॉर एग्जाम्पल आपका जनवरी है, जनवरी आपका पूरा आएगा J N U A R Y. लेकिन अगर यहाँ पे एक एम कम हो जाता, तीन एम होते तब क्या होता, तब आपका आता half name of the month, मतलब जनवरी का जैन, फरवरी का फैब, जुलाई का जे यू एल, ऐसे करते आपके शॉर्ट हो जाएंगे मंथ के नेम। लेकिन अगर मंथ आपको एम एम दो बार दिया गया हो तब क्या होगा, आपकी उसकी मंथ की वैल्यू आएगी डिजिट में। जैसे कि जनवरी आपका होता है पहला मंथ, फरवरी होता है आपका दूसरा मंथ, मार्च होता है तीसरा मंथ। तो वन को आप कैसे लिखेंगे, जीरो वन, टू को जीरो टू, थ्री को जीरो थ्री, ऐसे करते करते लिखेंगे। अगर आपका सिंगल एम आ गया तब भी आप लिखेंगे डिजिट, लेकिन उस केस में आप लिखेंगे सिंगल डिजिट, मतलब वन को आप जीरो वन की जीरो वन की बजाय लिखेंगे आप सिंगल वन, टू को लिखेंगे आप सिंगल टू। लेकिन जैसे आपका जो कोई मंथ है बारह दिसंबर, उसको आप बारह ही लिखेंगे क्योंकि इसको आप सिंगल में नहीं लिख सकते। मतलब बारह एक ऐसा, बारह ग्यारह और दस ये आपके ऐसे मंथ हो गए जिसमें आपका अगर सिंगल एम आ जाए या डबल एम आ जाए आपको डबल डिजिट लिखनी ही पड़ेगी क्योंकि ये पहले से ही डबल डिजिट में है। लेकिन उसके अलावा जो नंबर आपके हैं जैसे कि पाँच छः सात, अगर डबल एम है तो आपको जीरो पाँच जीरो छः जीरो सात लिखेंगे, सिंगल एम है तो सिर्फ पाँच छः सात, ये आपके चार एम के यूज़ हो गए। अगला फंक्शन आपका एम एस एक्सेल से ही है। इसमें आपको पूछा गया था ए वन की वैल्यू दी गई है पाँच एंड ए टू की दी गई है पाँच परसेंट, और आपने करना है equal to A one plus A two. Simple आपका सम फंक्शन है।
ए वन आपका पाँच है एंड बी टू आपका, सॉरी ए टू आपका पाँच परसेंट है, तो पाँच प्लस पाँच अपॉन हंड्रेड परसेंट का मतलब हुआ आप इसमें इसको अपॉन हंड्रेड करेंगे, तो पाँच प्लस पाँच अपॉन हंड्रेड कितना हो गया, इसका एलसीएम लेंगे आप, आप इसका आ जाएगा आंसर पाँच सौ प्लस पाँच अपॉन हंड्रेड, पाँच सौ पाँच अपॉन हंड्रेड, जब हंड्रेड से इसको डिवाइड किया जाएगा तो उसका आंसर आएगा पाँच point zero five is your final answer. Option C आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। यहाँ पे पाँच पॉइंट जीरो फाइव होगा, इन्होंने पॉइंट लगाना मिस कर दिया है। अगला प्रश्न आता है आपका नेटवर्किंग से, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको एक इसमें आपको दिया गया है एक सबनेट मास्क और पूछा गया है कि इस सबनेट मास्क की यूज़ करके आप कितने I P V four address निकाल सकते हैं यूजेबल। इस वर्ड पे फोकस कीजिए, यहाँ पूछा गया है usable I P four address, सारे नहीं पूछे हैं, जितने यूज़ होंगे वो पूछे हैं। इसमें आपने क्या करना था, आपको दिया गया है सबनेट मास्क दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ चालीस। अगर आपने I P address की सारी क्लास पढ़ी होगी, आपको पता होगा कि जो क्लास सी है उसका डिफ़ॉल्ट सबनेट मास्क क्या होता है, दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट जीरो। इससे आपने पता कर लिया कि ये क्लास सी के बारे में बात कर रहा है। ये देखिए गिवन सबनेट मास्क आपका ये है और हमें पता है कि क्लास सी का डिफ़ॉल्ट सबनेट मास्क क्या होता है, जो आपको मैंने बताया अभी। उसके बाद हमें पता होना चाहिए कि क्लास सी में नेटवर्क बिट कितनी होती है, आपकी चौबीस होती है, और होस्ट बिट कितनी होती है, आठ। नेटवर्क बिट को हम रिप्रेजेंट करते हैं वन से एंड होस्ट बिट को रिप्रेजेंट करते हैं जीरो से। ये देखिए मैंने यहाँ पे बोल्ड करके रेड कलर में आपको शो किया है कि नेटवर्क बिट आपकी वन है, जीरो आपकी होस्ट बिट है। और जब इस डिफ़ॉल्ट मास्क को हम खोलेंगे तब ये आपका ऐसे बन जाएगा, मतलब दो सौ पचपन को जब आप बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो वो आपका बन जाएगा एट टाइम्स वन। जब दो सौ पचपन को जब आप बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो आपका आएगा आठ बारी एक, मतलब एट टाइम्स आपको, एट टाइम्स आपको वन लिखेंगे। ये देखिए ये आपका होगा एक ऑक्टेट, ये आपका एक ऑक्टेट हो गया, ये आपका सेकंड ऑक्टेट हो गया, ये आपका थर्ड ऑक्टेट हो गया। आठ आठ आठ, आठ या चौबीस, मतलब दो सौ पचपन को जब आप बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो आपका एक आपका आठ बार आता है। क्लियर, यह होगा हो गया आपका नेटवर्क बिट। <clears throat> और यहाँ पे था डॉट जीरो, जीरो का मतलब हो गया कि सारी आपकी आठ बिटें जीरो होगी, लेकिन हमें पेपर में दिया गया है डॉट के बाद दो सौ चालीस। तो अब, अब हम ऐसा क्या करें कि हमें दो सौ चालीस बन जाए। तो इसमें आप ये आप क्या सकती होस्ट बिट आपकी आठ, हमने इसमें क्या करना है कि हमें दो सौ चालीस बन जाए। अगर हमने इसमें जो आपकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट होती है शुरू की चार बिट को हम वन कर दें और लास्ट की हम जीरो रखें और उसके बाद इसका हम बाइनरी वेट निकालें तो हमें दो सौ चालीस मिल जाएगा। ये देखिए अब आपको पता होगा कि टू की पावर जीरो होता है वन, टू की पावर वन होता है टू, टू की पावर टू होता है four, one two four eight, one two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight आप इसमें लिखेंगे। ये देखिए और हमने दो चालीस बनाना है। दो चालीस कैसे बनेगा? एक सौ अट्ठाईस, चौंसठ, बत्तीस, सोलह। जब हम इन चारों को ऐड करेंगे और लास्ट की चारों बिट को ज़ीरो रखेंगे तो दो चालीस बन जाएगा। इनको ऐड करने का मतलब है जहाँ जहाँ पे आपका वन वन है वहाँ पे इनको हमने ऐड, इनको हमने इसका, इसका हमने बाइनरी वेट लिया है। तो हमने चार बिट हमने वन करनी पड़ी दो चालीस करने के लिए। इसका मतलब क्या हुआ, हमने चार बिट हमने ले लिए। अगर हमने वन ले ली है इसको मतलब हम क्या करेंगे, हम इसको अलग कर देंगे होस्ट से, क्योंकि हमने नेटवर्क बिट को अलग करना है, होस्ट को अलग करना है। इसलिए मैंने रेड कलर में आपको शो किया है कि ये आपकी नेटवर्क बिट है जो हम होस्ट से ले रहे हैं बोरो। अब हमारे पास होगी टोटल हो गई है अट्ठाईस नेटवर्क बिट। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें टोटल किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये बनता है कि how to find number of network, कि इस गिवन सबनेट मास्क से आप कितने नेटवर्क बना सकते हो। इसका फार्मूला होता है टू रेस पावर एन। यहाँ पे एन का क्या मतलब है? एन का मतलब है कि total number of bit borrow from host, मतलब आपने होस्ट से कितने बिट उधार लिए। हमने अपने केस में कितने लिए? हाँ, पहले होस्ट के पास आठ जीरो थे, लेकिन बाद में हमें चार वन करने पड़े दो चालीस करने के लिए, और हमने इस केस में चार बिट लिए हैं होस्ट से बोरो। तो हमारा एन क्या होगा? चार। टू रेस पावर फोर कितना होगा? दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह, आपका आ गया सोलह। इसका मतलब क्या हुआ, आप इस गिवन सबनेट मास्क से सोलह नेटवर्क क्रिएट कर सकते हैं, सोलह डिफरेंट नेटवर्क आप क्रिएट कर सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या आता है इसमें, how to find number of IP address on each network. आपके हर एक नेटवर्क में टोटल कितने आईपी एड्रेस होंगे। फार्मूला उसका भी सेम है, two two raise to power N, लेकिन यहाँ पे एन का मतलब कुछ और है। यहाँ एन का मतलब है कि आपके पास total number of host bit कितने बचे हैं। बाय डिफॉल्ट हमारे इस केस में चार ही बचे हैं। वो कैसे? वो हमें ऐसे पता लगा कि ये आठ थे, हमने चार वन कर दिए, अब बचे चार जीरो। जहाँ जीरो है वो आपका होस्ट बिट है, तो हमारे चार होस्ट बिट बचे हैं गिवन नंबर से। तो टू रिच पावर चार कितना होगा? सोलह। हमारा अगेन आंसर सोलह आया, मतलब सोलह हम नेटवर्क क्रिएट कर सकते हैं और हर एक नेटवर्क पे टोटल सोलह आईपी एड्रेस होंगे। लेकिन हमें पूछा गया था यूजेबल आईपी एड्रेस, जो हमारा अगला फार्मूला है। Third question, how to find number of host in each network और यूजेबल आईपी एड्रेस। आपके कितने आईपी एड्रेस यूज होंगे। इसकी फार्मूले में थोड़ा सा ट्विस्ट है। फार्मूला आपका टू रेस पावर एन तो रहेगा, लेकिन माइनस टू साथ में होगा। माइनस टू क्यों होगा? वो इसलिए होगा क्योंकि आपके दो एड्रेस होते हैं रिजर्व। आपका पहले, पहला एड्रेस एंड लास्ट एड्रेस। पहला होता है आपका नेटवर्क आईडी के लिए एंड लास्ट होता है आपका ब्रॉडकास्ट एड्रेस। ये आपके रिजर्व होते हैं, इसलिए ये यूज़ नहीं होते। इसलिए हमने फॉर्मूले में two raise power N minus two लगाया। और यहाँ पे एन का मतलब क्या है? Total number of remaining host bit. हमारे पास टोटल नंबर होस्ट कितने बचे हैं यहाँ पे? चार बचे हैं, क्योंकि चार हमने बोरो कर लिए हैं एक, और चार होस्ट बचे हैं चार जीरो। तो फॉर्मूले में लगाएंगे हम two raise to power four minus two. सोलह हमारा पहले आ गया था, माइनस टू करेंगे चौदह, तो मतलब इस हमारे पास सोलह नेटवर्क बन गए। सोलह आईपी एड्रेस हर नेटवर्क में होंगे, लेकिन हर एक नेटवर्क पे आपके चौदह आईपी एड्रेस यूज़ होंगे, और यही आपको पूछा गया था, इसलिए आपने इन तीनों को याद रखना है।
ये आपको आंसर आ गया फोर्टीन, फोर्टीन आपका फाइनल आंसर होगा, ऑप्शन सी। इस लेक्चर के बाद इसकी पीडीएफ आपको चैनल पे मिल जाएगी, आप बेफिक्र रहें। हमारा अगला क्वेश्चन था डिफिकल्ट क्वेश्चन की सीरीज में लास्ट क्वेश्चन, ये भी आपका नेटवर्किंग से क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें पूछा गया था which of the following I P V four address series is reserved by I A N A for private use. I A N A का पूरा मतलब नाम क्या होता है? इंटरनेट असाइंड नंबर अथॉरिटी। इसको आप याद रखेंगे। एक क्वेश्चन आपका ये बन गया। अब आपको, अगर आपको आई ए एन ए का नाम पूछा गया, आपको पता होना चाहिए internet assigned number authority. Clear. आपको पूछा गया है इनमें से कौन सा आपका प्राइवेट आईपी एड्रेस है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी जो प्राइवेट आईपी एड्रेस की क्लास है उसकी रेंज क्या है। जो आपकी पब्लिक क्लास की रेंज है वो आपकी अलग होती है, लेकिन अब मैं आपको बताऊंगा प्राइवेट की। क्लास ए की क्या होती है, टेन पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो से लेकर टेन पॉइंट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन क्लास ए की होती है। क्लास बी की होती है एक सौ बहत्तर पॉइंट सोलह पॉइंट जीरो जीरो से लेकर एक सौ बहत्तर पॉइंट इकतीस पॉइंट दो सौ पचपन दो सौ पचपन। और क्लास सी की जो हमें पेपर में आई थी इसकी रेंज होती है एक सौ बानवे डॉट एक सौ अठासठ पॉइंट जीरो जीरो से लेकर एक सौ बानवे डॉट एक सौ अठासठ डॉट दो सौ पचपन दो सौ पचपन। अगर आपको ये रेंज याद होती तो आप पेपर में आसानी से इसको टिक कर सकते थे। अब देखिए इस रेंज को आपने देखा और पेपर में कोई ऑप्शन क्या था, ऑप्शन सी एक सौ बानवे डॉट एक सौ अठासठ डॉट जीरो जीरो स्लैश इसमें लिखा है सोलह। सोलह का मतलब क्या था, ये आपकी सी I D R value थी। सी I D R value क्या होती है, class less inter, class less inter domain routing. ये होती, ये आपकी होती है नेटवर्क बिट, मतलब इस एड्रेस में टोटल सोलह नेटवर्क की बिट ये शो कर रहा है। <clears throat> मैंने पूरी पूरी कोशिश की है कि आपको हर एक क्वेश्चन को सही से समझाने की। अगर कहीं भी आपको डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन पे अपने डाउट भेज सकते हैं और उसी के साथ साथ आप TELEGRAM CHANNEL पे भी अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप खुद भी सर्च कर सकते हो। आपको टाइप करना होगा at the rate C S capital में अंडरस्कोर SOLUTION कैपिटल में 95, आपको चैनल मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो का कंटेंट पसंद आया, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर एक नोटिफिकेशन आने वाली वीडियो की आप तक पहुंच सके। और हमें कुछ पेपर बचते हैं सॉल्व करने के लिए, ऐसा मत सोचिए कि पेपर सॉल्व नहीं हो रहे हैं, पेपर सॉल्व होंगे। मैक्सिमम पेपर सॉल्व हो चुके हैं, एटी परसेंट पेपर सॉल्व हो चुके हैं, लेकिन ट्वेंटी परसेंट बचते हैं। और मैंने जानबूझ के जो डिफिकल्ट पेपर थे वो लास्ट में रखे हैं ताकि आपको एग्जाम से पहले उनका कंसेप्ट याद रहे। जैसे कि हर एक पेपर का डिफिकल्ट क्वेश्चन मैं अलग से कराता हूँ, उनके भी डिफिकल्ट क्वेश्चन मैं अलग से कराऊंगा। जैसे कि आपका सात सौ बहत्तर, सात सौ पचासी, आठ सौ बारह, सात सौ इकसठ, सात सौ इक्यासी, ये पाँच छः पेपर आपके काफ़ी डिफिकल्ट लेवल के थे, जिसमें junior officer IT, computer operator आठ सौ बारह और कंप्यूटर असिस्टेंट सात सौ पचासी, असिस्टेंट कंप्यूटर प्रोग्रामर सात सौ इक्यासी एंड कंप्यूटर प्रोग्रामर सात सौ इकसठ। ये पांच पेपर अभी आने हैं, बहुत जल्द आपको चैनल पे मिल जाएंगे। Keep connected with CS Solution and see you soon with next video with new knowledge, new concept, new topic. Thank you. Have a nice day.